Hi everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे साउथ इंडियन स्टाइल नारियल चटनी, जो आपको ये चटनी की सीक्रेट कोई नहीं बताता है। होटल वाली टेस्ट से भी ज़्यादा अच्छी लगेगी ये चटनी। ये इस तरह बनता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पर ये फ्रेश नारियल ले ली हूँ और उसका आधा टुकड़ा भी यूज़ करेंगे। तो देखिए ये सब मैं रेडी रख ली हूँ, आपको बताऊँगी। और एक कप ताज़ा नारियल ऐसे काट करके एक कप ले ली हूँ और उसके साथ आपको आगे का प्रोसेसर बताती हूँ। सब रेडी कर दी हूँ। अब कढ़ाई बैठा दी हूँ। अब उसमें एक टेबलस्पून ऑयल डाल देंगे। ये सेम साउथ इंडियन स्टाइल आपको ये जो इतना टेस्ट लगता है ना ये चटनी, ये कोई नहीं बताता है। आज मैं आपको ये सीक्रेट बताती हूँ। देखिए कच्चा मूंगफली एक कप डालना, नहीं तो एक कप से भी थोड़ा कम होगा तो भी चलेगा। एक टेबलस्पून ऑयल डाल दिए हैं। गर्म हो जाने के बाद ये कच्ची मूंगफली एक कप डाल देंगे। फिर उसको थोड़ा भुनेंगे। ठीक है, दो तीन मिनट भुन चुका है। अब देखिए दो तीन मिनट ये कच्चा मूंगफली भुन चुका है। फिर चार पांच हरी मिर्च को डाल देंगे टुकड़ा करके, एकदम रफली चॉप कर देंगे। ऐसे बारीक ये काटने की ज़रूरत नहीं है, आप ऐसे ही तोड़कर हाथ से डाल देना। तो ये हरी मिर्च को भी डाल दिए हैं। अब उसमें मैं तीन लहसुन ले ली हूँ, लहसुन डाल दी हूँ और आधा इंच अदरक वो भी डाल दिए हैं। और इसको भी थोड़ा लहसुन भी भुन जाए, थोड़ा सा हल्का ब्राउन हो जाएगा, फिर हम ये फुटाना डालेंगे। आप फ्रेश फुटाना डाल सकते हो या कच्चा चना आता है ना, चना दाल, वो भी डाल सकते हो। तो तीन टेबलस्पून कच्चा चना दाल डालेंगे। और ये है इमली, एक टेबलस्पून इमली। और ये करी पत्ता, सूखा वाला करी पत्ता होगा चलेगा, नहीं तो फ्रेश वाला। ये उसकी खासियत है चटनी की, बहुत ही सुपर टेस्ट लगती है। और थोड़ा सा धनिया पत्ता, मुट्ठी भर धनिया पत्ता डंठल सहित ये डाल देंगे और सौटे करेंगे। जब हम मिक्सर में डालेंगे ना, मतलब ये सब हो जाने के बाद, तब मैं उसमें नमक डालूंगी। अब मैं इसमें नमक नहीं डाल रही हूँ, नहीं तो पूरा सारा सब कढ़ाई में ही लग जाएगा। तो इस तरह बनाते हैं और ये बहुत ही लाजवाब लगती है। देखिए धनिया पत्ता भी डाल दी हूँ, सौटे कर ली हूँ। और एक कप एकदम इसी मेजरमेंट के साथ आप करोगे ना तो बहुत मस्त चटनी बनकर रेडी होता है। आप जो एक डोसा के जगह ना ये चटनी ही खाते जाओगे, इस तरह इतनी टेस्टी लगती है ये चटनी। तो फ्रेश नारियल ही लेना, सूखा नारियल नहीं। तो फ्रेश नारियल को ले ली हूँ, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है ये नारियल। और फिर उसे भी दो तीन मिनट ऐसे रोस्ट कर लेंगे। पहले चना दाल ये सब सब पकने के बाद लास्ट में नारियल डालेंगे, फिर सब पका लेंगे। अब भुन चुका है, पूरा भी भुन चुका है, तो गैस का फ्लेम मैं बंद कर दी हूँ। और ठंडा होने के बाद सारा सब जार में निकाल लेंगे, भर लेंगे। और पीसते वक्त ही एक चम्मच नमक डालेंगे, ठीक है। और एक कप पानी इसी कप में, जिस कप में हम सब नाप कर लिए थे ना मूंगफली नारियल, उसी कप में एक कप पानी पिसते पिसते वक्त लगा है। और पूरा सब पूरा पीसने के लिए दो कप पानी मैं यूज़ की हूँ।
नॉर्मल टेप वाटर। तो देखिए इस तरह का कंसिस्टेंसी होना चाहिए, एकदम थिक। आप अगर पानी चाहते हो तो और एक कप डाल देना लिक्विड टाइप का। तो मैं सारा ये दोनों वाटी में निकाल रही हूँ, एक बाउल में निकाल रही हूँ nariyal ki chutney. इस तरह अगर ग्रीन वाला ज़्यादा चाहोगे, ये होटल में सेम इसी तरह का बनता है, इसी तरह कलर का, वाइट वाइट, ठीक है, थोड़ा ऐसे क्रीम कलर जैसा दिखता है तो बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि चना डाल डाले रहते हैं, फुटाना और मूंगफली, इसलिए इसका टेक्सचर एकदम इतना ठीक होता है। तो देखिए अभी मैं तड़का लगाने के लिए इसमें एक टेबल स्पून ऑयल डाल दी हूँ और फिर तेल गर्म हो जाने के बाद एक चम्मच राई डाल देंगे। एक चम्मच राई, पतला वाला हो या मोटा वाला कोई भी राई डाल सकते हो। और वन फोर्थ टी स्पून हींग और एक चम्मच उड़द दाल। बस ये थोड़ा हल्का सा ब्राउन हो जाएगा तुरंत, तो गैस के फ्लेम को लो कर देना। फिर करी पत्ता डाल देंगे और सूखी लाल मिर्च दो तीन, ठीक है, करी पत्ता दस बारह, क्योंकि दो बाउल पूरा भरा है ना, तो सूखी लाल मिर्च डाल देंगे। फिर लास्ट में गैस का फ्लेम बंद करके करी पत्ता डाल देंगे ताकि करी पत्ता का रंग बरकरार रहे। मैं तो सूखी करी पत्ता ली हूँ, आपके पास फ्रेश होगा तो तुरंत डाल देना, गैस का फ्लेम बंद कर देना। तो सेम उसी तरह ग्रीन ग्रीन कलर रहेगा और बहुत अच्छा लगता है देखने देखने में। तो ये तड़का अभी ऊपर से से डाल देंगे वो चटनी के ऊपर, और ये ही उसका खासियत है, इतनी टेस्टी लगती है ना। बस चना दाल फुटाना का कमाल, इमली और ये है जो कच्ची मूंगफली, ठीक है, ये उसका सीक्रेट है जो nariyal ki chutney में डलती है, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। और ये चटनी ख़राब नहीं होगी इसलिए इमली डालते हैं, इसका खटास थोड़ा रहे। तो इसको आप एक हफ्ते तक फ्रिज में रखकर खा सकते हो। अगर ज़्यादा अगर रहेगा तो आप आइस क्यूब में, जो आइस ट्रे आता है ना, उसमें भरकर आइस क्यूब बना लेना ये चटनी की, और फिर जिपलॉक बैग में निकाल कर जब हो जाएगा आइस, ये चटनी का आइस क्यूब जब बन जाएगा ना, तो जिपलॉक बैग में भरकर अपने फ्रीज़र में रख लेना। कभी भी मन करेगा तो निकाल कर खा लेना। ये बहुत ही सुपर टेस्ट लगता है और आप इस तरह बनाइए फिर खाइए, इडली के साथ, डोसे के साथ, कोई भी मेंदू वड़ा के साथ आप ये nariyal ki chutney बनाकर खा सकते हैं। एक नंबर एकदम ओरिजिनल ये coconut chutney बनकर रेडी हुई है। और सेम उसी तरह होटल की तरह ही साउथ इंडियन लोग जैसे बनाते हैं उससे डबल लगता है ये चटनी। आप बनाइए। या आंध्रा साइड ज़्यादातर हम जाते हैं, वहाँ पर रहते थे तो वहाँ पर इस तरह नारियल चटनी बनाते थे। तो मैं देखकर बनाई हूँ, बहुत ही टेस्टी लगा है। और आप भी इस तरह बनाकर खाइए और कमेंट करके बताइएगा आपका कैसे बनाइए चटनी, ठीक है। सेम इसी तरह आप बनाते हो तो बहुत अच्छी बात है। तो मैं ये बनाती हूँ कि ये इतना टेस्ट लगता है, आप भी बनाइए और घर पे idli chutney जो बनाते हो, डोसा बनाते हो उसके साथ खाइए।
कभी भी ये बनाकर, क्योंकि हमेशा तो घर पे कुछ ना कुछ बनता रहता है, इडली या तो डोसा या मेंदू वड़ा, तो ये चटनी पहले से बनाकर रखे रहोगे तो खाने में इजी रहेगा, सबको सर्व करने में आसानी रहेगी। ठीक है, बहुत ही सुपर टेस्ट लगता है। आप मेरे channel cook with mrs sahu को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ठीक है, ताकि मेरा नेक्स्ट, अ, वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच जाए। ठीक है फ्रेंड्स, बाय।